Okay so we are live now और आज के इस वीडियो में दोस्तों आप सबके सामने मैं लेकर आया हूँ UPSSSC LOWERPCS के लिए सामान्य हिंदी और सामान्य विज्ञान के प्रश्न। तो जितने भी लोग यहाँ पर जुड़ रहे हैं धीरे धीरे वो लोग वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर, जिससे हम लोग यहाँ पर अपने लाइव टेस्ट को जो है वो स्टार्ट कर सकें। तो यहाँ पर सामान्य हिंदी के पच्चीस प्रश्न जो कि टॉपिक वाइज होगा और सामान्य विज्ञान के भी 25 प्रश्न वो भी टॉपिक वाइज होगा। आप पहला पार्ट ये है, यहाँ पर मैं हिंदी में समास का टॉपिक लेकर आया हूँ और सामान्य विज्ञान में भौतिक विज्ञान यहाँ पर लेकर आया हूँ। तो अभी भौतिक विज्ञान कुछ दिन तक चलेगा, उसके बाद मैं आपको वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान और जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं सामान्य विज्ञान से और सामान्य हिंदी से टॉपिक वाइज UPSSSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और जो हो सकते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो मैं आपको यहाँ पर करवाऊंगा। और इन सब का जो pdf है वो आपको बिल्कुल फ्री मिलेगा हमारे वेबसाइट जॉब सरकारी अड्डा डॉट इन पर। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक जो है देखने को मिल जाएगा। और इसके अलावा ये जो वीडियो है ये लोअर पीसीएस के लिए और जूनियर असिस्टेंट के लिए या और भी जो एग्जाम्स होते हैं उनके लिए फ़ायदेमंद साबित होने वाले हैं। और आज का टारगेट है भाई 50 में 40, तो देखते हैं कितने लोग इसको अचीव कर पाते हैं। तो चलिए आपका ज़्यादा समय न गंवाते हुए स्टार्ट करते हैं भाई समास। समास आपको पता है क्या होता है, तो पहला क्वेश्चन समास का परिभाषा ही है। देखिए ध्यान से क्या कह रहा है, समास के पदों को अलग करने को क्या कहा जाता है। तो बताइए क्या कहा जाता है, सभी लोग कमेंट करते जवाब देते हुए चलिएगा। तो अगर हम बात करते हैं समास के पदों को अलग करने को क्या कहा जाता है भाई, समास विग्रह कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई, समास विग्रह कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो करेक्ट हो जाएगा। और जैसे कि एक सिंपल सा एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, पीताम्बर। तो पीताम्बर का मतलब क्या होता है, पीताम्बर का मतलब होता है भाई पीला है अंबर जिसका या पीत है अंबर जिसका, तो वो उसका समास विग्रह हो जाता है। तो यहाँ पर पीताम्बर का समास विग्रह करते हैं। इसी तरह और भी बहुत सारे समास है भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, वो आपके क्लियर हो जाएंगे। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है आपसे यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। बहुव्रीहि समास कह रहा है, ध्यान से देखिएगा। तो अगर हम बात करते हैं बहुव्रीहि समास के बारे में, तो जान लो बहुव्रीहि समास क्या होता है भाई। बहुव्रीहि समास में क्या होता है कि यह समास में कोई भी पद जो है प्रधान नहीं होता है और दोनों पद मिलकर के एक नया पद बनाते हैं। जैसे कि यहाँ पर दशानन की अगर हम बात करें, जी हाँ बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, दशानन की बात करते हैं तो दस है आनंद जिसके, यानी कि रावण। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें त्रिभुज के बारे में, तो त्रिभुज में आपका पहला पद क्या बोलते हैं, त्रि यानी कि न्यूमेरिक है, आपका संख्यावाचक विशेषण है। और नवरात्र में भी आपका पहला शब्द जो है नव है संख्यावाचक, और त्रि में भी पहला शब्द जो है त्रि यानी कि संख्यावाचक है। तो ये तीनों के तीनों जो आपके हो जाएंगे वो आपके द्विग समास के उदाहरण हो जाएंगे। बिल्कुल सही बात है। आपके देख सकते हैं यूपी ट्रिपल एस सी में ही जो पूछे गए प्रश्न हैं वही आपको लेकर आपको यहाँ पर बताऊंगा। 2018।
तक जितने भी एग्जाम हुए हैं 2000, देखिए क्वेश्चन नंबर तीन आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि चक्रपाणि, चंद्रभाल तथा सुलोचना में कौन कौन से समास है। देखिए चक्रपाणि में और चंद्रभाल में और सुलोचना में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर जवाब देखिए क्या करेंगे। अगर हम बात करते हैं चक्रपाणि, चक्र है, चक्र है पाड़ी में जिसके, यानी कि विष्णुदेव, चंद्रभाल, चंद्रमा है भाल पर जिसके, यानी कि भाल यानी कि सिर, तो जटाओं में, तो जटाओं में किसके चंद्रमा है भाई? शिव जी के है। तो यहाँ पर भी कोई भी पद प्रधान नहीं तीसरे शब्द की ओर, यहाँ भी कोई पद प्रधान नहीं तीसरे वर्ड की ओर। और सुलोचना, सुलोचना मतलब होता है सुंदर है लोचन जिसके, यानी कि स्त्री विशेष। तो यहाँ पर तीनों के तीनों कैसे समास हो जाएंगे? बहुव्रीहि समास हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है बहुव्रीहि समास, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और आप देख सकते हैं कि ये भी आपका सहायक लेखाकार व लेखा परीक्षक सामान्य चयन में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर चार ध्यान से देखिएगा, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा चक्रपाणि में प्रयुक्त समास है। चक्रपाणि, अभी देखिए इसके पहले वाले क्वेश्चन में चक्रपाणि देखिए आया था, मैंने आपको बताया था कौन सा समास होगा, तो यहाँ पर आपको कुछ ज़्यादा देखना भी नहीं है। बहुव्रीहि समास यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा हो तो यार वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा, जितने भी लोग यहाँ पर जुड़े हो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर पाँच ध्यान से देखिए क्या कह रहा है, बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा है। अब देखिए बहुव्रीहि समास मैंने आपको अभी क्लियर हो ही गया होगा बहुव्रीहि समास क्या होता है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए पंचवटी, तो पंचवटी और करोड़पति और चरण कमल, ये जो है आपके बहुव्रीहि समास के उदाहरण नहीं है। लेकिन अगर हम बात करते हैं चतुर्भुज के बारे में, तो कभी-कभी कुछ अपवाद भी होते हैं। चतुर्भुज में आप कहोगे यहाँ पर पहले चार आ जा रहा है, लेकिन यहाँ पर चतुर्भुज में पहले चार भले आ रहा है, लेकिन चतुर्भुज का मतलब होता है चार है भुजाएं जिसके, यानी कि विष्णुदेव। तो यहाँ पर याद रखिएगा इसमें आपका जो हो जाएगा बहुव्रीहि समास होगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लोग ऐसे क्वेश्चन में जो है गलती करके आते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपका बहुव्रीहि समास होगा, ना कि आपका द्विगु समास। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पर कह रहा है नीचे दिए गए शब्दों में में से अव्ययी भाव समास का चयन कीजिए। अब देखिए अव्ययी भाव समास पता है ना भाई अव्ययी भाव समास क्या होता है। तो अव्ययी भाव समास में क्या होता है कि जैसे यहाँ पर दिया गया है आजीवन, अगर हम बात करते हैं जी हाँ जवाब सबका आना शुरू हो गया आजीवन आजीवन, तो जी हाँ बिल्कुल सही बात है। आजीवन में वो आप, आपका क्या हो जाएगा अव्ययी भाव समास हो जाएगा। अब जान लो भाई अव्ययी भाव समास क्या हो जाएगा भाई। अव्ययी भाव समास में पहला पद जो पूर्व पद होता है वो प्रधान होता है और समासिक पद जो होता है वो अव्यय होता है, यानी कि आजीवन। समझ में आ गया ना, जैसे कि जीवन भर, इसका मतलब क्या होता है जीवन भर। तो देखिए पूर्व पद आपका क्या होता है प्रधान, और अगला पद जो होता है वो आपका अव्यय होता है। तो जीवन भर, तो ये आपका एक अव्ययी भाव समास हो जाएगा। इसी तरह अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से, यथासंभव दिया गया है। यथासंभव में कौन सा समास होगा? देख सकते हैं ग्राम विकास अधिकारी परीक्षा 2018 के फर्स्ट यानी कि 22 दिसंबर के पहले वाले पाली में पूछा गया था क्वेश्चन। तो याद रखिएगा यथासंभव यानी कि यथासंभव का विग्रह करेंगे तो हो जाएगा संभावना के अनुसार। क्या हो जाएगा भाई? संभावना के अनुसार। तो देखिए पहला जो पद है वो आपका क्या हो गया? प्रधान हो गया, संभावना के अनुसार। और अगला पद क्या हो जाएगा? अव्यय हो जाएगा, यानी कि संभावना के अनुसार वो आपका कौन सा समास हो जाएगा सर? बिल्कुल सही बात है दोस्तों, अव्ययी भाव समास, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए ध्यान से क्या कह रहा है कि जिस समास का पहला पद प्रधान हो उसे कौन सा समास कहते हैं। अरे भाई, जिस समास का पहला पद प्रधान होता है वह हमेशा अव्ययीभाव समास होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना? तत्पुरुष समास तो आपको पता ही है, द्वंद्व समास में दोनों आपके समास क्या बोलते हैं, दोनों पद आपके प्रधान होते हैं। कर्मधारय तो अभी आपको बताऊंगा, अभी आपके क्वेश्चन मिलेंगे कर्मधारय वाले भी। आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि हमें यथाशक्ति दान करना चाहिए, रेखांकित शब्द को समास पहचानिए, यानी कि यथाशक्ति में कौन सा समास है। अब बताइए यथाशक्ति आया है, यथाशक्ति यानी कि यहाँ पर भी पहला पद प्रधान और शक्ति के अनुसार, यानी कि यथाशक्ति आपका फिर से कौन सा समास हो जाएगा आपका अव्ययी भाव समास। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है अव्ययी भाव समास। तो जितने भी यहाँ पर जो आपको समास के क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाले हैं। आप देख सकते हैं कि युवा कल्याण और विकास दल अधिकारी दो हज़ार अठारह सेकेंड में आपका पूछा गया था। आते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है भाई प्रतिमान में कौन सा समास है। प्रतिमान, अगर हम बात करते हैं प्रतिमान के बारे में तो प्रतिमान में दोस्तों आपका इसमें भी आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। तो यूपी ट्रिपल एस सी युवा कल्याण और विकास दल अधिकारी में ये क्वेश्चन जो है पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह, ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है कि अव्ययीभाव समास का उदाहरण है। अव्ययीभाव समास का उदाहरण देखिए, अव्ययीभाव समास बहुव्रीहि समास तो आपके क्लियर हो ही गए होंगे। तो अव्ययीभाव समास यहाँ पर क्या है भाई, पल पल, अंत अनंत, अन्न जल और धर्माधर्म। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर पल पल जो ऑप्शन नंबर इसका ए है, यहाँ पर अगर देखा जाए पल पल में आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा। जी हाँ, तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना? आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पर। तो क्वेश्चन नंबर बारह में कह रहा है भाई सरासर इसमें कौन सा समास है, तो बताइए। ये भी आपको I hope clear होगा। सरासर में आप बता सकते हो आसानी से कौन समास है, क्योंकि इसके पहले आप पल पल में बता दिए जब, तो अव्ययीभाव समास यहाँ पर भी हो जाएगा, सरासर में भी। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं राजस्व निरीक्षक परीक्षा में आपका ये क्वेश्चन जो है आ चुका है। क्वेश्चन नंबर तेरह, ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है कि तिरंगा में कौन सा समास है। तिरंगा, तिरंगा की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो तिरंगा यानी कि पहला जो शब्द है वो अगर आपका संख्यावाचक विशेषण आ जाए, तीन है, तीन रंगों वाला जो होता है तिरंगा में देखा जाए तो आपका क्या है, तीन रंग वाला क्या हो जाएगा भाई, द्विग समास। बिल्कुल सही जवाब आ रहा है द्विग समास, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका बी है द्विग समास, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना भाई, पहला शब्द आपका संख्यावाचक विशेषण हो, अंतिम पद आपका संज्ञा हो, तो वहाँ पर द्विग समास होता है। क्वेश्चन नंबर आपका देखिए चौदह, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है जिन समासिक पद शब्दों में पहला पद संख्या को व्यक्त करने वाला विशेषण होता है, वे शब्द क्या कहलाते हैं? भाई क्या कह रहा है, जिस, जिन समासिक शब्दों में पहला पद जो है वो संख्या को व्यक्त करने वाला विशेषण हो, वे शब्द क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों वे शब्द आपके क्या कहलाते हैं? द्विगु शब्द समास कहलाते हैं। अभी आपको क्लियर करवाया कि पहला पद आपका अगर संख्यावाचक विशेषण हो तो वहां पर द्विगु समास होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है सभी को? आते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर, ध्यान से देखिए, कह रहा है पंचवटी में कौन सा समास है? पंचवटी, तो देखिए अभी पंचवटी मिला था आपको और पंचवटी अभी इसके पहले मिला था, लेकिन वहाँ पर ऑप्शन में कुछ और पूछा गया था। तो यहाँ पर अब आप आराम आराम से कह सकते हैं पंचवटी यानी कि पहला शब्द आपका संख्यावाचक यानी कि द्विगु समास, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पंचवटी का मतलब क्या होता है? पांच वटों का समाहार, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, ध्यान से देखिए क्या कह रहा है कि धीरे धीरे का क्या होगा समास, क्या होगा भाई? धीरे धीरे अगर हम बात करें इसमें कौन सा समास होगा, तो धीरे धीरे जवाब दीजिए सभी लोग। जी हाँ बिल्कुल सही बात है, अव्ययी भाव समास। तो ज़्यादातर जो आपके क्वेश्चन होते हैं जिनके बीच में योजक लगता है, तो कुछ लोग यहाँ पर योजक को देख करके लगा देते हैं अव्ययी भाव समास, लेकिन ऐसा नहीं होता। जैसे माता पिता आ गया तो माता पिता में आपका वो द्वंद्व समास होता है, अव्ययी भाव नहीं होता है। लेकिन धीरे धीरे, पल पल, सरासर, इस तरह के क्वेश्चन में आपका अव्ययी भाव समास होता है। अव्यय जहाँ पर हो जाए वहाँ पर अव्ययी भाव समास होगा। और यहाँ पर याद रखिएगा, ये जो धीरे धीरे है ना, ये आपका एक क्रिया विशेष अव्यय का काम करता है, अर्थात क्रिया की विशेषता बताता है। पहले खंड की प्रधानता होती है, प्र-, प्र-, प्रथम पद की प्रधानता होती है। जैसे भरपेट हो गया, दिनों दिन हो गया, रातों रात हो गया, कानों कान हो गया, हाथों हाथ हो गया, बीचों बीच हो गया, इस तरह के कोई भी क्वेश्चन आपके सामने आए तो वहाँ पर कौन सा समास होता है भाई? अव्ययी भाव समास होता है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह, ध्यान से देखिए क्या कह रहा है, समास बताना है भर पेट। अभी मैंने आपको एग्जाम्पल के रूप में बता ही दिया था भर पेट में कौन सा समास होगा, तो आप यहाँ से आराम से बता सकते हो भर पेट में आपका अव्ययी भाव समास होगा। बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। धीरे धीरे, हाथों हाथ, बीचों बीच, दिनों दिन, रातों रात, सब में आपका अव्ययी भाव समास होता है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पर। यहाँ पर आपको बताना है समास। तो पथ भ्रष्ट, पथ भ्रष्ट में बताइए कौन सा समास हो सकता है। क्वेश्चन नंबर एटीन, पथ भ्रष्ट यानी कि पथ से भ्रष्ट। पथ भ्रष्ट का मतलब क्या होता है भाई? पथ से भ्रष्ट। तो देखिए यहाँ पर, अब ये यहाँ पर अभी आपका बीच में आपका क्या आ गया, बीच में आपका एक कारक आ गया। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो जब भी प-, कोई कारक का विलोप हो जाए तो वहाँ पर हमेशा तत्पुरुष समास होता है। तो पथ से भ्रष्ट में तत्पुरुष समास होगा और यहाँ पर पथ से भ्रष्ट है यानी कि यहाँ पर अपादान तत्पुरुष के अंतर्गत ही आएगा। और इस समास में क्या होता है, पूर्व पक्ष में अपादान की विभक्ति यानी कि विभक्ति का विलोप हो रहा है, यानी कि अपादान यहाँ पर देखा जाए तो अलग होने का, पथ से भ्रष्ट अलग होने का भाव या विलग होने का भाव आ रहा है, तो यहाँ पर तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी, जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं।
क्वेश्चन नंबर 19 देखिए ध्यान से, यहाँ पर क्या कह रहा है, अष्टाध्यायी। अगर हम बात करते हैं अष्टाध्यायी के बारे में तो अष्टाध्यायी में कौन सा समास होगा दोस्तों? अष्टाध्यायी में आपका द्विगु समास हो जाएगा। क्यों भाई द्विगु समास होगा? क्योंकि आपका पहला जो पद है वो आपका एक संख्यावाचक विशेषण है, तो यहाँ पर आपका कौन सा समास हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। तो जितने भी लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। और देख सकते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी कनिष्ठ सहायक परीक्षा में ये जो क्वेश्चंस हैं वो आपके पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर आपका 20 देखिए ध्यान से, यहाँ पर कह रहा है कि योगदान में कौन सा समास है। योगदान बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो योगदान में अगर देखा जाए तो योगदान का मतलब होता है योग का दान। क्या होता है भाई? योग का दान, यानी कि फिर से आपका एक कारक का विलोप हो रहा है, कारक का का विलोप हो रहा है। तो जब भी कारक का विलोप होता है तो वहाँ पर हमेशा तत्पुरुष समास होता है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सभी लोग यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, तो सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। आते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पर, ध्यान से देखिएगा, कह रहा है राजपुत्र में कौन सा समास है? राजा का पुत्र। राजपुत्र का मतलब क्या होता है? राजा का पुत्र। तो यहाँ पर भी देखा जाए राजा का पुत्र, जी हाँ बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सभी का। राजा का पुत्र क्या हो जाएगा आपका? यहाँ पर भी आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। तो आपसे कह रहा है कौन सा अधिकरण तत्पुरुष समास नहीं है। देखिए कह रहा है कौन सा अधिकरण तत्पुरुष समास नहीं है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए अधिकरण, तो अधिकरण का मतलब क्या होता है? यहाँ पर अगर हम बात करते हैं पुरुषोत्तम कुलश्रेष्ठ धर्म भ्रष्ट और देशाटन, तो यहाँ पर देखा जाए पुरुषोत्तम देशाटन कुल, कुल श्रेष्ठ में आपका अधिकरण तत्पुरुष समास है। और यहाँ पर अगर बात करते हैं धर्म भ्रष्ट में, तो धर्म से भ्रष्ट, यहाँ पर देखा जाए तो धर्म से भ्रष्ट आ गया ना, तो से जहाँ पर आता है वहाँ पर अपादान तत्पुरुष होता है, तो यहाँ पर अपादान तत्पुरुष होगा, यहाँ पर अधिकरण तत्पुरुष नहीं होगा। समझ गए? पुरुषों में उत्तम, यहाँ पर कुलों में श्रेष्ठ और देशाटन, सबको समझ में आ रहा है। यहाँ पर अधिकरण है, बट आपका धर्म भ्रष्ट में आपका कौन सा है? अपादान तत्पुरुष है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर देखिए कह रहा है कि इस समास में पहला पद संख्यावाचक होता है। किस समास में होता है? अभी कितने क्वेश्चन आपके रिपीट हो गए इस वीडियो के बाद। I hope आपको समास में जो दो तीन समास है वो तो अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, वो समास तो कभी गलत करके आओगे नहीं। तो पहला पद संख्यावाचक होता है द्विगु समास में, बिल्कुल सही बात है। ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसी तरह आपका क्वेश्चन नंबर आपका 24 कह रहा है कि त्रिवेणी में कौन सा समास है। त्रिवेणी शब्द में बताइए कौन सा समास हो जाएगा। जी हाँ बिल्कुल सही बात है। त्रिवेणी में पहला त्रि आ रहा है, यानी कि आपका पहला संख्यावाची आ रहा है, तो यहाँ पर भी आपका द्विगु समास, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो करेक्ट हो जाएगा। तो अभी अभी जैसे आपको ये चैप्टर वाइज मैं करवा दूंगा, ये टॉपिक वाइज मैं आपको करवा दूंगा, तो I hope आपके जैसे टॉपिक वाइज मैं एक चीज़ देख रहा हूँ कि एक ही तरह के क्वेश्चन तीन से चार बार आ जा रहे हैं, तो आपके रिपीट होने से आपकी जो चीज़ें हैं वो मजबूत हो जा रही हैं, जो चीज़ें आप भूल चुके हो वो चीज़ें आपके समझ में आ जा रही हैं, तो ये आपके लिए अच्छी बात है। ये अभी आपको लग रहा होगा यार बड़ा सरल सरल मिल रहा है, ऐसा नहीं है, अभी आपका चीज़ें रिपीट हो रहा है ना, इसलिए आपको चीज़ें सरल लग रही है। यही आपका अगर रैंडम पूछा जाता है तो आप लोग को थोड़ा सा टफ लगता है, लेकिन I hope ये चीज़ें जो है आपको ज़्यादा समझ में आने वाली हैं। आते हैं आज के क्वेश्चन नंबर पच्चीस पर। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है, निम्न प्रश्न समास से संबंधित है, सुमे इसको सुमेलित करना है और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर को चुनना है। तो यहाँ पर बेसिकली जो सही उत्तर है वो ऑप्शन तो नहीं नहीं है यहाँ पर, बट यहाँ पर चलिए मिला देते हैं। तो आप लोग ऐसे जवाब दीजिएगा, ए का वन होगा या ए का थ्री होगा, इस तरह से आपको जवाब देना है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, अगर हम बात करते हैं विदेश गमन, तो विदेश गमन का कौन सा तत्पुरुष समास होगा इसमें, तो विदेश गमन यानी कि यहाँ पर तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका ये पहले का दूसरे से आ जाएगा। गिरिधर, गिरिधर यानी कि आपका ऑप्शन नंबर जो इसका ए है बहुव्रीहि समास हो जाएगा। देश विदेश, आराम से बता सकते हो, देश विदेश यानी कि दोनों पद आपके प्रधान हैं तो आपका द्वंद्व समास हो जाएगा। और यथाशीघ्र, यथाशीघ्र यथासंभव, यहाँ पर आपका हमेशा अव्ययीभाव समास होता है। तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा ए टू, इसके अलावा बी वन, सी फोर और डी थ्री। तो जितने भी लोग यहाँ पर इस तरह से जवाब दिए थे A one B A two B one C four D three, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो समझ में आ गया ना इस क्वेश्चन में आपको करना क्या था। तो भैया हिंदी का जो टेस्ट है वो यहाँ पर खत्म होता है, लेकिन रुको अभी जा कहाँ रहे हो, अभी 25 क्वेश्चन आपके सामान्य विज्ञान के तो बाकी ही हैं। सामान्य विज्ञान भी आपको टॉपिक वाइज मिलेगा, तो टॉपिक वाइज और वो आपके जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं वही मैं आपको करवाऊंगा। और आज का जो टॉपिक है वो है भाई भौतिक विज्ञान। अभी भौतिक विज्ञान चलेगा क्योंकि भौतिक विज्ञान से आज मैं 25 क्वेश्चन लाया हूँ, बिल्कुल बेसिक के क्वेश्चन हैं, बिल्कुल आप अच्छे से। अगर मैं आ, मैं आज पहला वीडियो अपलोड किया हूँ सामान्य विज्ञान का, तो आज समझ लो आज डेट कितनी है, आज डेट है I hope 19 अगस्त है शायद, जी हाँ 19 अगस्त है। तो 19 अगस्त से आपका जब तक एग्जाम नहीं हो जाता पर डे आपको भौतिक विज्ञान, सामान्य और आपके क्या बोलते हैं रसायन विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, जीव विज्ञान, सभी से रिलेटेड मैं आपको वीडियोस प्रोवाइड करूंगा। पर डे आपको वीडियो मिलेगा रात को नौ से साढ़े नौ बजे के बीच में आपका ये लाइव टेस्ट होगा हिंदी और सामान्य विज्ञान का। और जो भी मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ रीजनिंग का, मैथ का, वो तो आपको मैं देता ही रहता हूँ दिन में, लेकिन ये आपको पर डे मिलता रहेगा। तो ऐसा मत सोचिएगा कि सरल है कठिन है, सभी का लेबल लेते हुए चलूँगा। कुछ जो भी जिस तरह के भी क्वेश्चन आएंगे, सरल क्वेश्चन हो कठिन क्वेश्चन हो, पहला टॉपिक है तो भौतिक विज्ञान में आपको जो भी चीज़ें बिल्कुल बेसिक है, आज यहाँ पर 25 क्वेश्चन लाया हूँ, आराम से सभी का जवाब दीजिएगा और देखिएगा आपका कितना सही होता है। तो बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं लिया हूँ, लेकिन धीरे धीरे आपका लेवल जो है वो बढ़ता रहेगा। तो पहला क्वेश्चन देखिए ध्यान से क्या कह रहा है। सबको पता है भाई गति के नियमों का प्रतिपादन किसने किया था, सबको पता है भाई गति के जो नियम थे, तीन नियम थे, उनका प्रतिपादन किसने किया था? जी हाँ बिल्कुल सही बात है, न्यूटन ने किया था। आर्किमिडीज ने भैया सिद्धांत दिया था अलग, आइंस्टीन ने ई बराबर एम सी स्क्वायर निकाला था, डार्विन ने अलग सिद्धांत दिया था। तो यहाँ पर याद रखिएगा जो यहाँ पर न्यूटन के गति का जो नियम है वो न्यूटन ने ही दिया था। तो आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर क्वेश्चन देखिए दो कह रहा है, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु की क्या होती है बताइए। ये अच्छा क्वेश्चन है, जवाब दीजिए। इस तरह के क्वेश्चन में तो आप गलती करके आते हो, जब प्रैक्टिस नहीं किए रहोगे तो आप गलती करोगे ही। तो यहाँ पर कह रहा है शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का क्या होता है, समान गति होती है, समान वेग होता है, समान त्वरण होता है। भाई जब भी याद रखिएगा शून्य में स्वतंत्र रूप से कोई वस्तु गिरती है तो उसका समान त्वरण होता है। बिल्कुल सही बात है। जितने भी लोग यहाँ पर समान त्वरण बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। आप खुद ही सोचो यार, शून्य में कोई वस्तु गिर रही है तो उसका गति तो समान होगा नहीं, उसका वेग भी समान नहीं होगा, उसका त्वरण समान होगा, क्योंकि शून्य में गिर रही है, निर्वात में गिर रही है। समझ में आ रहा है ना? आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कह रहा है कि बल का मात्रक क्या है। तो बल का मात्रक क्या होता है, सबको पता है बल का मात्रक न्यूटन होता है, लेकिन किलोग्राम और मीटर वाले में कौन सा मात्रक यहाँ पर करेक्ट होगा, देखते हैं किसका जवाब सही आता है। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है। तो किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका वैसे तो मात्रक होता है क्या, न्यूटन होता है, बट किलोग्राम वाले में किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। ये आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार देखिए ध्यान से कह रहा है कि एक माइक्रोन बराबर है, तो एक माइक्रोन किसके बराबर होता है भाई, एक माइक्रोन याद रखिएगा, वैसे तो टेन की पावर माइनस सिक्स इसके बराबर होता है, एम के बराबर होता है, लेकिन यहाँ पर मिलीमीटर में निकालना है तो याद रखिएगा एक माइक्रोन बराबर हो जाएगा आपका टेन की पावर माइनस थ्री। क्या हो जाएगा, टेन की पावर माइनस थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका डी है zero point zero zero one millimetre. तो एक माइक्रोन बराबर टेन की power minus three zero millimetre या टेन की पावर माइनस थ्री मिलीमीटर या zero point zero zero one millimetre होता है। तो बिल्कुल अच्छे क्वेश्चन है, याद रखिएगा, सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कह रहा है तापमान का एसआई मात्रक क्या है। अब देखिए भौतिक विज्ञान में स्टार्टिंग का जो क्वेश्चन चैप्टर होता है वो मात्रक से ही रिलेटेड होता है, तो मात्रक वाले क्वेश्चन ज़्यादा मिलेंगे आपको यहाँ पर। तापमान का एसआई मात्रक, तो सबको पता भाई तापमान को आप लोग किसमें मापते हो भाई, केल्विन में मापते हो। किसमें मापते हो, केल्विन में मापते हो या डिग्री सेंटीग्रेड में मापते हो। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, जितने भी लोग बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर बी वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। ध्यान से देखिए, कह रहा है कि रॉकेट किसके सिद्धांत पर कार्य करता है। रॉकेट की अगर हम बात करें दोस्तों तो रॉकेट जो है वो आपका संवेग संरक्षण, जी हाँ, एवोगाद्रो की परिकल्पना, बर्नौली प्रमेय या ऊर्जा संरक्षण यहाँ पर नहीं करेक्ट होगा। रॉकेट जो होता है हमेशा याद रखिएगा संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो जितने भी साथी यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। जी हाँ दोस्तों, जी हाँ, कुछ लोग पूछ रहे हैं कितने में टेस्ट होता है, तो रोज रात को नौ बजे आपका लगभग लगभग मिल जाएगा, या अगर नौ बजे नहीं आता है तो साढ़े नौ तक आपको ये जो वीडियोज़ है वो मिल जाया करेंगे, हिंदी और सामान्य विज्ञान के, और रीजनिंग के वीडियोज़ और क्या बोलते हैं मैथ के वीडियोज़ वो आपको दिन में मिलते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर सात पर आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सात देखिए कह रहा है कि एक लड़की झूले में बैठकर झूल रही है, यदि लड़की एकाएक खड़ी हो जाए तो दोलन काल क्या हो जाएगा भाई। ध्यान से देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। झूले में बैठकर झूल रही है, ये लड़की एकाएक खड़ी हो जाए तो दोलन काल क्या होगा, तो दोलन काल हमेशा याद रखिएगा कम हो जाएगा। समझ में आ गया ना।
अगर कोई लड़की जो है खड़ी हो जाएगी तो जो दोनों दोलन काल है वो आपका क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो ऑप्शन नंबर इसका जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर। तो क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा कैसी ऊर्जा होती है? भाई अगर आप चलती हुई गाड़ी में बैठे हो तो आपकी ऊर्जा कैसी ऊर्जा होगी? तो याद रखिएगा, चलती गाड़ी में हमेशा जो आपकी ऊर्जा होती है वो गतिज और स्थितिज, जितने भी लोग बोले ऑप्शन नंबर सी वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं, दोनों होती है, गतिज और स्थितिज दोनों होती है। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है। आते हैं क्वेश्चन नंबर नौ नौ की तरफ। तो कह रहा है कि एंगस्ट्राम क्या मापता है? एंगस्ट्राम याद रखिएगा, सभी का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, कुछ लोग को पता होता है जो वो लोग टिक करके आते हैं, कुछ लोग को नहीं पता है वो जान ले भाई। तरंग दैर्घ्य, बिल्कुल सही बात है। तरंग दैर्घ्य का जो मात्रक होता है वो एंगस्ट्राम में मापते हैं हम लोग, ए, दो एंगस्ट्राम, टेन की पावर माइनस थ्री एंगस्ट्राम, इस तरह से हम लोग मापते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका दस देखिए कह रहा है एनीमोमीटर का उपयोग किसे मापने में किया जाता है? भाई एनीमोमीटर, बताइए सभी लोग जवाब दीजिए, एनीमोमीटर। तो अगर हम बात करते हैं एनीमोमीटर जो होता है, कुछ लोग दिशा बता रहे हैं, कुछ लोग वेग बता रहे हैं, तो याद रखिएगा इसका मतलब होता है हवा का वेग। तो हवा की जो वेग है उसको मापने के लिए हम लोग एनीमोमीटर का योग करते हैं, प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है, सारे के सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह देखिए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह, सदिश राशि अदिश राशि आपको पता ना क्या होती है। सदिश राशि वेग परिमाण साथ में हो, सॉरी दिशा और परिमाण साथ में हो, और अदिश राशि जिसमें होती है जिसमें सिर्फ और सिर्फ परिमाण होता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं सदिश राशि नहीं है तो संवेग सदिश राशि है, कोणीय वेग सदिश राशि है, और आपका यहाँ पर वेग भी सदिश राशि है। लेकिन अगर आपका जो द्रव्यमान है, द्रव्यमान आपका एक अदिश राशि है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। तो आपसे कह रहा है कि पृथ्वी वायुमंडल को किस प्रकार पकड़े रहती है। पृथ्वी जो है वायुमंडल को किस प्रकार पकड़े रहती है बताइए। आप सबको पता ना कि पृथ्वी जो है ऐसे हवा में ऐसे तैर रहा है, तो कैसे तैर रहा है, किस वजह से? तो बिल्कुल सही बात है भाई, गुरुत्वाकर्षण के कारण। गुरुत्वाकर्षण बल ना होता तो पृथ्वी अपने स्थान पर टिकी हुई ना रहती, सूर्य के चक्कर नहीं लगाती, सूर्य के इर्द गिर्द नहीं घूमती। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि चंद्रमा की सतह पर क्या होता है। दो ही ऑप्शन है, दोनों में से कोई एक करेक्ट है, जवाब दीजिए। द्रव्यमान और भार कम हो जाता है या द्रव्यमान स्थिर रहता है और केवल भार कम हो जाता है। तो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो करेक्ट होगा। द्रव्यमान तो जो है हमारा एम है वो तो स्थिर रहेगा, लेकिन जो आपका भार यानी कि एम जी है वो कम हो जाएगा। क्यों कम हो जाएगा? क्योंकि भाई पृथ्वी पर जो जी है वो जी रहता है, लेकिन द्रव्यमान पर जो जी है वो जी बाई सिक्स, पृथ्वी का एक बटे छः होता है। तो भैया अगर पृथ्वी पर हम लोग हमारा भार एम जी है तो उस पर क्या बोलते हैं, चंद्रमा की सतह पर जो हमारा भार हो जाएगा वो एम जी बाई सिक्स हो जाएगा। तो ये चीज़ याद रखिएगा, तो हमेशा द्रव्यमान स्थिर रहता है और आपका भार जो है वो कम हो जाता है। क्वेश्चन नंबर आपका चौदह क्या कह रहा है कि कोई साइकिल सवार किसी मोड़ पर घूमता है तो वह, देखिए कोई साइकिल सवार अगर किसी मोड़ पर घूम रहा है तो वो क्या होगा, भीतर की ओर झुकता है, बाहर की ओर झुकता है। तो खुद ही यार साइकिल चला रहे हो, मोड़ पर घूमोगे तो क्या होता है कि आप लोग थोड़ा सा भीतर की ओर झुक जाओगे, यानी कि भीतर की ओर थोड़ा झुक जाओगे। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नहीं समझ में आ रहा तो एक बार खुद ही साइकिल चलाओ और जब साइकिल थोड़ा सा मोड़ो तो आपको पता चल जाएगा तो आप किधर की ओर झुक रहे हो। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह देखिए कह रहा है, जब एक चाल, एक चल रही वस्तु की गति दोगुनी की जाती है तो उसकी गति ऊर्जा क्या होगी। भाई अगर कोई चल रही वस्तु है उसकी गति जो है दुगनी की जाएगी तो उसकी गति ऊर्जा क्या हो जाएगी, चार गुनी। आपको पता है ना गति ऊर्जा बराबर क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर होता है। तो अगर v को दो गुना कर दोगे तो भाई v को दो गुना करेंगे तो एक बटे दो एम टू we का होल स्क्वायर, यानी कि एक बटे दो एम, दो दुना कितना होता है, गुणे चार we square. तो भाई हाफ एम we square से ये चार गुना ज़्यादा हो गया ना, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका बी है फोर गुनी, यानी कि चौगुनी बढ़ जाती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर तीन गुनी की जाएगी तो ये नौ गुनी बढ़ जाएगी, यानी कि जितना भी गुना किया जाएगा उसका स्क्वायर कर दो, चार गुना तो सोलह गुना ये बढ़ जाएगा। तो ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो करेक्ट हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपसे यहाँ पर कि किसी वस्तु का संवेग, किसी वस्तु का जो संवेग है वो क्या है, बताइए किस पर निर्भर करता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, किसी वस्तु का जो संवेग है वो द्रव्यमान और वेग दोनों पर निर्भर करता है। भाई किस पर, किस पर भाई, द्रव्यमान और वेग दोनों पर निर्भर करता है। तो जितने भी लोग यहाँ पर जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे। पी बराबर क्या होता है भाई, एम इंटू we होता है, यानी कि जो संवेग होता है वो द्रव्यमान पर और वेग पर दोनों पर निर्भर करता है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह कह रहा है कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं किसके द्वारा। भाई यांत्रिक ऊर्जा है उसको अगर हमें विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना है तो हम लोग किसके द्वारा करेंगे, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो खुद सोचो भाई, मैकेनिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, यानी कि हम लोग किसका, जनरेटर से ही तो यांत्रिक ऊर्जा आपकी विद्युत ऊर्जा में बदलती है, जनरेटर से ही तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी उत्पन्न करते हो। तो जनरेटर यहाँ पर कहाँ पर है, विद्युत जनित्र। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी जो लोग बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। अगर यहीं पर विद्युत का यांत्रिक बोला गया होता तो हम लोग विद्युत मोटर बोल देते, क्योंकि मोटर में क्या होता है, आप लोग बिजली से चलाते हो तो वो यांत्रिक घूम करके पानी ऊपर निकालती है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पर। तो भाई सबको पता है कार्य करने में मानव शरीर द्वारा प्रयुक्त ऊर्जा कैसी ऊर्जा होती है। भाई कार्य करने में मानव शरीर द्वारा जो प्रयुक्त ऊर्जा होती है वो याद रखिएगा हमेशा रासायनिक ऊर्जा होती है, क्योंकि कार्य करने में मानव शरीर द्वारा पूछ रहा है ना, तो मानव शरीर द्वारा जो प्रयुक्त ऊर्जा होती है वो आपकी हमेशा रासायनिक ऊर्जा होती है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आप तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी, मैकेनिकल एनर्जी दे नहीं पाओगे, तो आप एक ऐसी ऊर्जा देते हो, रासायनिक ऊर्जा देते हो। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है भाई एक जूल किसके बराबर होता है? अच्छे अच्छे लोग इस क्वेश्चन का जवाब जो है गलत करके आ जाते हैं अगर आपने एक बार फिर से नहीं पढ़ा होता है तो। बिल्कुल सही जवाब, कुछ लोग सही जवाब दे रहे हैं, अच्छा सभी लोग सही जवाब दे रहे हैं। तो 10 की पावर सात अर्ग, बिल्कुल सही बात है भाई, ये इसके बराबर होता है एक जूल। समझ में आ गया ना? तो एक जूल बराबर होता है 10 की पावर सात अर्ग। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है बहुत सारे एग्जाम्स में कि एक शिकारी वृक्ष पर लटके एक बंदर के सिर को लक्ष्य करके गोली चलाता है, गोली चलने के ठीक समय बंदर कूद जाता है, वैसी दशा में गोली क्या होगी? भाई आपने एक बंदर पर गोली चलाई, सिर पर लक्ष्य किया और जैसे आपने गोली चलाई उसी समय बंदर जो है कूद जाता है। तो याद रखिएगा उस दशा में गोली बंदर के सिर में छेद कर देगी, ये बिल्कुल सही है। तो जितने भी लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। यहाँ पर ऐसा कोई ऑप्शन, कुछ लोग डी बोल रहे थे बट डी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट होगा। अगर मैंने किसी के ऊपर तान करके रखा है वो थोड़ा सा हट भी जाता है या कूद भी जाता है, तब भी उस दशा में जो बंदर के सिर पर जिस पर हमने तान रखी थी उस वही बिल्कुल निशाना जा करके लगेगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पर। तो कह रहा है क्वेश्चन नंबर 21 कि जूल की इकाई क्या होती है? जूल की इकाई क्या होती है बताइए। जूल या किसकी इकाई है आपको ये बताना है, जूल किसकी इकाई है आपसे ये पूछा जा रहा है। तो भैया जूल जो होता है वो ऊर्जा का मात्रक होता है, ऊर्जा का मात्रक जूल, समझ गए। बल का मात्रक न्यूटन होता है, तापमान का मात्रक डिग्री सेंटीग्रेड केल्विन होता है, दबाव का मात्रक पास्कल होता है, डाइन भी होता है, पास्कल भी होता है। तो यहाँ पर ऊर्जा, जूल की इकाई जो है, जूल किसकी इकाई है? ऊर्जा की इकाई है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 ध्यान से देखिए, कह रहा है कि अश्वशक्ति किसका एकक है? अश्वशक्ति बताइए भाई, अश्वशक्ति की अगर हम बात करते हैं तो अश्वशक्ति जो हॉर्स पावर होता है वो शक्ति का मात्रक होता है। एक हॉर्स पावर बराबर होता है कितना? 746 मेगावाट। याद रखिएगा, एक हॉर्स पावर बराबर होता है 746 मेगावाट। तो अश्वशक्ति किसका मात्रक है? शक्ति का मात्रक है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पर। तो यहाँ पर कह रहा है कि प्रकाश की चाल को सर्वप्रथम मापने वाले वैज्ञानिक कौन थे? प्रकाश की जो चाल है उसको मापने वाले सबसे पहले वैज्ञानिक कौन थे? जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया, रोमर। बिल्कुल सही बात है भाई, रोमर थे। तो जितने भी लोग बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। तो प्रकाश की चाल को सर्वप्रथम मापने वाले वैज्ञानिक कौन थे भाई? रोमर थे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ। देखिए क्या कह रहा है कि प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है, किसका एकक है? प्रकाश वर्ष याद रखिएगा, आप कहते हो ना प्रकाश वर्ष, ये जो चंद्रमा है इतने प्रकाश वर्ष है, इतने किलोमीटर की दूरी पर है, तो दूरी का मात्रक याद रखिएगा, जो प्रकाश वर्ष लाइट ईयर होता है वो दूरी का मात्रक होता है।
तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 25 पर। तो कह रहा है, घड़ी में चाबी देने पर कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है। तो भैया घड़ी में चाबी देने पर याद रखिएगा, स्थितिज ऊर्जा होती है। कौन सी ऊर्जा होती है भाई? स्थितिज ऊर्जा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका सी है, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना सर? तो आज का टेस्ट आपको कैसा लगा यार, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज की तरह मैं आपके लिए पर डे टेस्ट लेकर आऊँगा, तो क्या आप सभी लोग संतुष्ट हैं आज के टेस्ट से? कमेंट करके जरूर बताइएगा। और प्लीज़ अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर करना अपने फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर मत भूलिएगा। तो बस यार अभी की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप सभी को good night, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सबसे दोबारा अपने एक नए वीडियो के साथ।